नीलांजन समाभासम रविपुत्रम यमाग्रजम छायामार्तंड संभूतम तम नमामि शनैश्चरम। नमस्कार। शनिदेव और 2024 का आगाज क्या है? शनिदेव, शनिदेव के विषय में बहुत सी भ्रांतियां हैं और उन सब भ्रांतियों को दूर करने के लिए कैसा होगा 2024 का वर्ष, कैसे होगी आर्थिक संपन्नता, कैसे होगा समाज सुखी और कैसे होगा राष्ट्र सुखी, इन सब प्रश्न जो लगे हुए हैं उनको दूर करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं परमादरणीय परम पूजनीय पूज्य Daati Maharaj. प्रणाम करता हूं महाराज। महाराज जी, आज तो बहुत सी चीज़ें खोलनी पड़ेंगी क्योंकि मैं स्वयं आपसे बहुत से प्रश्न करना चाहता हूं। शनिदेव के विषय में बहुत सी भ्रांतियां हैं, कुछ हमें पहले शनिदेव के विषय में बताएं।
नमो नारायण, नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। मित्रों साथियों, जीवन में सफलता का एक सूत्र है, मेहनत में कभी कमी मत रखो, मेहनत में कोई कमी मत रखो, जीतोगे या सीखोगे मगर हारोगे नहीं, ये ध्यान रखिएगा। और जो आपको गलत समझता है वो मरते दम आपको गलत समझेगा, क्योंकि नजरों का, नजर का ऑपरेशन तो हो सकता है, नजरिए का नहीं, इस बात का ध्यान रखिएगा। सूर्य पुत्रो दीर्घदेही विशालाक्षा सुप्रिया मंदाचार प्रश्नात्म पीड़ा हर्तम मेष नमः कृष्णा नीला यसित कंठाय नमो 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 काल अग्नि रूपाय कृतंचाय नमः। मित्रों साथियों, मेरे आराध्य शनिदेव के बारे में शुक्ला जी ने सवाल किया है कि 2024 12 राशियों पर या राष्ट्र पर, समाज पर, देश पर शनिदेव का क्या प्रभाव रहेगा, और शनिदेव को लेकर बहुत भ्रांतियां हैं। मित्रों साथियों, थोड़ी देर आपके साथ हूं और मैं आपसे, मेरा निवेदन है शनिदेव के बारे में कि थोड़ा मुझे ध्यान से सुनिएगा। शनिदेव कर्म धर्म गति ज्ञान भक्ति करुणा सुख समृद्धि वैभव साधना समाधि और काल के अधिष्ठाता देवता शनिदेव है। कश्यप वंशज है, सूर्य पुत्र छाया संतान कश्यप पुत्र कश्यप अवतार के प्रतीक नारायण के अनन्य भक्त और महादेव के परम शिष्य शनिदेव। मित्रों साथियों, हमारा शास्त्र कहते जना नाम कर्म फल दो ग्रह रूपी जनार्दन, स्वयं ग्रहों के रूप में जनार्दन ने अवतार लिया और भगवान शनिदेव कश्यप अवतार के प्रतीक है। शास्त्र कहते हैं कि मानव के किए गए कर्मों के विपुल भंडार में से किस कर्म को कितना और किस प्रकार भुगतना शनिदेव का काम है। लेकिन कैसी विडंबना है, ये कैसा भय है जो चराचर जगत को भय से मुक्त करता, उसी से आप भयभीत है। शनि कर्म फलदाता है, भाग्य विधाता है, धर्म सुख समृद्धि वैभव और काल का प्रतीक शनिदेव है, काल दंडनायक है शनिदेव, इसलिए शनिदेव से भयभीत होने की जरूरत नहीं है। कर्म सुधारे, कुकर्मों से बचे, माता पिता की सेवा, धर्मानुकूल आचरण, इस राष्ट्र प्रेम और ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करिएगा, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। जहां तक राष्ट्र की बात है, भारत के जन्मांग में देखें तो भाग्य कर्मेश शनिदेव है और पुरुषार्थ भाव के स्वामी है। वर्तमान में शनिदेव भारतवर्ष के जन्मांग में यानी वृषभ लगन के अनुसार भाग्य के स्वामी होकर दसम भाव में विराजमान। अद्भुत है कर्मेश और भाग्येश शनिदेव। राष्ट्र प्रगतिशील होगा, राष्ट्र का विकास होगा, सनातन मजबूत होगा। मित्रों साथियों, 2024 शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में संचरण करे और इस समय मार्गीय अवस्था में है। शनिदेव का संचरण अपने आप में बड़ा महत्वपूर्ण है और शनिदेव को गोचर को समझना तो एक शब्द, खाली एक शब्द, और वो शब्द है मन मस्तिष्क में बिठा ली, गोचर को समझने के लिए दिक्कत नहीं है, और वो है काल। काल यानी टाइम, टाइम यानी समय। शनिदेव कारक है डिसिप्लिन, नैतिकता, सेवा, कर्म, वफादारी, एफर्ट और लक्ष्य, फोकस आपका कैसा रहेगा उसी अनुसार शनिदेव फल देंगे। तो 2024 अद्भुत है शनिदेव, किसी को भयभीत होने की जरूरत नहीं है। ये मेरा निवेदन है इस राशि से कि शनिदेव अपनी मूल त्रिकोण राशि में संचरण करें, धन आएगा, वैभव आएगा, प्रगति होगी, विकास होगा। शनिदेव बारह भाव में से किसी भी भाव में विराजमान होंगे, उस भाव की वृद्धि करेंगे। हाँ, माँ बाप की सेवा, धर्मानुकूल आचरण, राष्ट्र प्रेम और समय मिलता है तो ओम शाम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करेगा, जीवन खुशियों से भरा रहेगा। नमो नारायण, नमो नारायण।
महाराज श्री, नारियों का बहुत महत्व है, महिलाओं का बहुत महत्व है, कन्याओं का बहुत महत्व है और आज उस महत्व को परिलक्षित भी होता है, लेकिन भ्रांति है कि महिलाओं को भगवान शनि का पूजन नहीं करना चाहिए। क्या कहना चाहते हैं आप?
शुक्ला जी, यत्र नारिस्ति पूजन्ते रमन्ते देवता, यत्र नारिस्तु पूजन्ते रमन्ते तत्र देवता, और या देवी सर्वभूतेषु मातृ रूपेण संस्था नमस्तस्यै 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 नमः। जहाँ मातृशक्ति का पूजन होता है, जहाँ नारी का सम्मान होता है, देवत्व वहीं रहता है। और जिस मंदिर में नारी का प्रवेश नहीं है उसे हम मंदिर कैसे कह सकते हैं? ऊर्जा का क्षेत्र ही अनबैलेंस हो गया। और जिस मंदिर में नारी को प्रवेश रोका जाता है वो मंदिर नहीं, फिर बिजनेस सेंटर हो सकता है। इसलिए कोई भी ऐसा कहता है कि नारी को मंदिर में पूजा से वंचित रखना चाहिए, उन्हें अपनी सोच को परिवर्तन करना चाहिए। सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी, जो नारायणी है उसे किसी भी जगह रोका जाना अनुकूल नहीं। दूसरा, मेरे, मेरा विश्वास करिए, शनिदेव ने अपनी मां के लिए पिता से युद्ध किया था, तो वो नारी ऐसे कैसे हो सकता है?
मगर शनि, शनि की पूजा के लिए रोका जाता है।
जो नारी का खुद इतना सम्मान करते हैं वो नारी के दर्शन से कैसे रोकेंगे? ये, ये एक भ्रांति है और इससे बाहर आना चाहिए। ये भ्रांति है।
मंदिर पवित्र जब ही होता है जब नारी का प्रवेश होता है, इस बात का ध्यान रखिए। इसलिए नारी को प्रवेश से रोका नहीं जा सकता। नमन नमन।
महाराज जी, आपने अभी का समृद्धि होगी, सब कुछ होगा, कर्म फलदाता है, लेकिन जो कर्म न करके अकर्म करते हैं और फिर भी शनि की पूजा करते हैं, उनका क्या होगा?
कर्म फलदाता शनि है शुक्ला साहब। अकर्म के साथ कभी शनिदेव खड़े नहीं, कुछ नहीं होता पूजा। जो शनिदेव की पूजा करते और माँ बाप पूजा करते और माँ बाप को एक गिलास पानी नहीं पिलाते हैं, उन्हें शनिदेव कभी शुभ फल प्रदान नहीं देते, इस बात का ध्यान। वो कर्म फल दाता है, कर्मों के आधार पर ही आपको फल प्रदान करे। और सबसे संसार का सबसे उत्तम कर्म है राष्ट्र प्रेम, माँ बाप की सेवा, आचरण अच्छा, अग्नि संस्कार है तो पति पत्नी में सत्यता, समर्पण, सुख तभी मिलेगा। इसलिए इस बात से तो इनकार किया नहीं जाता कि कर्मों के आधार पर शनि फल देता है। आप कितनी भी पूजा करिए, कर्मों का शुद्धिकरण, कर्मों में विश्वास है और कर्मों में शुद्धिकरण है, तभी शनिदेव फल प्रदान करेंगे। 2024 12 राशियों को लेकर आज आप लोगों के सामने हूं। और सबसे बड़ी बात यह है कि शनिदेव को लेकर बड़ा भर में 2024 में कि क्या फल देंगे। मित्रों साथियों, मेरा जीवन शनिदेव है, मेरा राष्ट्र के लिए मैं सर्वस्व निछावर करता हूं, मैं अपने राष्ट्र से बड़ा किसी को नहीं मानता। और मेरे राष्ट्र में शनिदेव का क्या प्रभाव रहेगा, हर बार मैंने यही कहा कि भारत का भाग्येश्वर कर्म शनि है। और इस इस समय शनि बहुत ही शुभ अवस्था में संचरण रहा है। भारत का सनातन मजबूत होगा, कारोबार मजबूत होगा, व्यवसाय मजबूत होगा, सीमाएं सुरक्षित रहेगी और देश प्रगतिशील होगा और भारत का सनातन का झंडा, भारत की विकास का झंडा चराचर जगत में फैलेगा। और जिस तरह के घरे योगायोग है मित्रों साथियों, ये जो कुछ भी बताऊंगा ना, जो राशिफल बताऊंगा, ये जनरल प्रोडिक्शन है। नक्षत्र गणनाओं के हिसाब से कैसा रहेगा ये जनरल प्रोडिक्शन। आप जानना चाहते हैं कि 2024 आपके लिए क्या संकेत रहे, नीचे नंबर आ रहे, इन नंबरों पर संपर्क करके आप मेरे से बात कर सकते हैं। मित्रों साथियों, एक बात कहना चाहता हूं, जब आप फोन करेंगे तो फोन उठाने वाला कहेगा कि Daati Maharaj से बात करनी है तो गौ सेवा करिए। मेरा जीवन मेरी गाय माता के लिए है, मैं अपना संपूर्ण जीवन गौ माता के लिए समर्पित कर चुका हूं। आपको मेरा समय चाहिए तो गौ माता की सेवा जरूर करें। समय काल परिस्थितियां बहुत महान होती है साथियों, जिस तरह की समय काल परिस्थितियां हैं, मेरी गौ माता परेशान नहीं हो। राष्ट्र से निवेदित करना चाहता हूं कि शनिधाम गौशाला में सेवा करो, मुझे खुशी होगी। जो लोग भी फोन उठाएंगे और गौ सेवा के लिए कहते हैं, ये आदेश, ये निर्देश मेरा ही है। जितना सामर्थ्य है गौ सेवा करो, मैं आपकी सेवा में हाजिर हूँ। नीचे नंबर आ रहा है, उन नंबरों पर संपर्क करके बात कर सकते हैं। नंबर।
नमस्कार। Gurumantra With Daati Maharaj, यूट्यूब चैनल में पूज्य Daati Maharaj जी का स्वागत है।
नमो नारायण,
गुरुदेव, singh rashi, बहुत कुछ सुना है इस राशि के विषय में और बहुत कुछ जानना भी चाहता हूँ। वैसे भी आप परत दर परत तमाम से रहस्य खोल करके जो बता रहे हैं, शायद मैंने बहुत से लोगों को सुना है, बहुत से लोगों को देखा है, ऐसा इस प्रकार से कोई व्याख्या नहीं कर पाता है। शनि के पिता सूर्यदेव और सूर्य राशि singh rashi, singh rashi के विषय में कुछ अब ऐसा बता दीजिए, 2024 में शनिदेव की कृपा कैसे होगी और धन कैसे प्राप्त होगा singh rashi वालों के
नमो। शुक्ला जी, Gurumantra With Daati Maharaj जो यूट्यूब चैनल है, ये मेरी जीवन भर की साधना का चैनल है।
लिए। जी, क्या बात।
मैंने इस पर 12 वीडियो अद्भुत डाले हैं कि singh rashi है क्या, singh rashi है क्या, इसके बारे में मैंने बहुत कुछ डाला है।
जी जी
और singh rashi वालों के लिए 2024 कैसा रहेगा ये भी वीडियो मैंने डाला है।
जी जी जी।
आज जो विषय है वो है कि 2024 और शनिदेव, singh rashi वालों के लिए शनिदेव का क्या प्रभाव रहेगा, इस विषय पर वो तो मैं बताऊंगा ना।
और धन कैसे मिलेगा?
हाँ, धन बिना तो काम ही नहीं चलता जी।
जी
हाँ, singh rashi 2024, अब कैसे लोगों को यही तो समझा रहा हूं, थोड़ा समझिए तो सही। 2024 शनिदेव कहां संचरण करेंगे? सप्तम भाव। सप्तम भाव में काल पुरुष की कुंडली में शनिदेव ऊंच के होते हैं और अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में सप्तम भाव में संचरण कर रहे हैं, सस नामक पंच महापुरुष योग में। सप्तम भाव साझेदार है, पार्टनर है, जीवन साथी है, विवाह है, कामकाज है। सप्तम भाव जीवन का संपूर्ण अद्भुत भाव, आपका जीवन का महत्वपूर्ण भाव है, आपकी ऊर्जा का भाव है। लगन आप है, आपके सामने आपका पावर एक्सेस है, ये आपकी पावर एक्सेस। और सप्तम भाव आपके जीवन के सबसे महत्वपूर्ण भाव होने का कारण है क्योंकि ये आपके जीवन साथी का भाव भी है, ये लगन के ठीक सामने वाला भाव है। और मेरे जीवन का जो अनुभव है, जितना लगन महत्वपूर्ण है उतना ही सप्तम भाव महत्वपूर्ण। और सप्तम भाव में सचनामक पंच महापुरुष में शनिदेव का संचरण मेरा जो अनुभव कहता है, क्योंकि फर्स्ट हाउस की एकदम एकदम जो मिरर इमेज होती है ना, ठीक सामने होती। जैसे अभी मैं बोल रहा हूं और आप सब लोग मुझे देख रहे हैं, ठीक सामने बैठे हो, मेरे मेरे यूट्यूब चैनल के ठीक सामने बैठे हो आप। तो जो मैं बोल रहा हूं यदि सुनने वाला नहीं होगा तो मेरा बोलना व्यर्थ है। जैसे बोलने वाला महत्वपूर्ण है वैसे ही सुनने वाला महत्वपूर्ण। सप्तम भाव कौन है? आपका पार्टनर है। आपका जितना महत्व है उतना ही आपके पार्टनर का महत्व है। ये बात खुपड़िया में बिठा दो, परेशानी खत्म हो जाएगी। अब आप पति हो पत्नी हो, मैं इसमें कुछ नहीं कहता। आप पुरुष हो तो फिर नारी का सम्मान करो, आप नारी हो तो पुरुष का सम्मान करो। सेव, सेवंथ हाउस की सभी समस्याएं खत्म हो जाएगी, क्योंकि ये सातवां घर है। समझिए, आप जितने अपने लिए महत्वपूर्ण है, आपके लिए आपका पार्टनर ही उतना महत्वपूर्ण होगा, तभी जीवन की ये गाड़ी चलेगी। एक टीचर है, पढ़ाएगा कब? जब विद्यार्थी होगा तभी ना।
एक वैद्य की एक एक डॉक्टर या वैद्य किसी का इलाज कब करेगा? जब उसके सामने रोगी होगा तभी नहीं। तो आपका डिसिप्लिन, आपका फोकस आपके सातवें भाव यानी आपके पार्टनर पे होना। डॉक्टर का फोकस रोगी पर हो और टीचर का फोकस विद्यार्थी पर हो तो परेशानी नहीं आएगी। आपकी मेहनत अब सप्तम भाव पर होगी। आपको अपनी सारी ऊर्जा, सारा फोकस, सारा एफर्ट, सारा डिसिप्लिन, सारा डेडिकेशन, सारी पंक्चुअलिटी सप्तम भाव यानी जीवन साथी पर रखनी। मैं एक वक्ता हूं, मैं बोलता हूं, मेरे लिए सप्तम हाउस कौन है? मेरा सेवंथ हाउस का है जो मुझे लोग सुनते हैं, उनके प्रति न्याय करना, मुझे वो सुनाना है जो उनके हित की बात है। मेरा सेवंथ हाउस अपना आप में ठीक रहेगा, कभी नहीं बिगड़ा। अब मैं वक्ता हूं और मैं अपने श्रोताओं के साथ न्याय नहीं करूंगा तो दंड के लिए मुझे भी तैयार रहना पड़ेगा। इसलिए मैं बड़े दिल से आपको बताने जा रहा हूं कि सप्तम भाव में अपनी मूल त्रिकोण राशि में शनिदेव singh राशि वालों के लिए संचरण कर रहे हैं, लाभ ही लाभ मिले। जो जहां से मुझे लग रहा है, चाहे मैं व्यापार कर रहा हूं, मुझे लाभ मिले। singh rashi के जातक कोई भी काम कर रहे हो, चाहे वो नौकरी हो, कारोबार हो, व्यापार हो, उन्हें एक पॉइंट नोट करना होगा। उन्हें जो सामने वाला भाव है ना, जो सामने वाला, उस पर आपको फोकस करना होगा। देना क्या है, खाली लेने का ध्यान नहीं रखना है। जो आपके सामने वाला है उसे देना क्या है। यदि आपने उसके साथ ईमानदारी बरत ली तो 2024 में आपको रत्ती भर नुकसान नहीं होगा। अपने साथी के साथ ईमानदारी, बेड़ा पार। अब जहां तक नक्षत्र गणनाओं की बात है साथी, ये मैंने विश्लेषण किया सप्तम भाव में शनिदेव का। अब नक्षत्र गणनाओं के आधार पर कैसा रहेगा तो जरा ये भी सुन लीजिए। शनिदेव छठे और सातवें घर के मालिक होकर अपनी मूल त्रिकोण राशि शश नामक पंच महापुरुष योग में केंद्र स्थान में सप्तम भाव में, और सप्तम भाव में शनिदेव काल पुरुष की कुंडली के हिसाब से ऊंच के होते हैं। शनिदेव की तीसरी दृष्टि भाग्य स्थान मेष राशि बृहस्पति देव से संबंध बना रहे, त्रिकादश संबंध है। सप्तम दृष्टि लगन भाव पर है और दसम दृष्टि चतुर्थ भाव पर जो आपका निजी सुख है। तेरह फरवरी से पंद्रह मार्च तक सूर्यदेव के साथ शनिदेव और सूर्यदेव की युति रहेगी या शनिदेव अस्त रहेंगे। एक जनवरी 2024 से 1 मई 2024 तक शनिदेव और बृहस्पति देव का त्रिकादश संबंध रहेगा। 12 मई 2024 को प्रातः पांच बजकर छब्बीस मिनट शनिदेव बृहस्पति के देव के नक्षत्र पूर्व भाद्र में दूसरे चरण में प्रवेश करेंगे। 30 जून को प्रातः एक बजे के आसपास शनिदेव कुंभ राशि में वक्री होंगे। 19 अगस्त को प्रातः एक बजे के आसपास शनिदेव वक्री अवस्था में पूर्व भाद्रपद नक्षत्र के दूसरे चरण में प्रवेश करेंगे। 3 अक्टूबर को दोपहर दो बजकर अट्ठावन मिनट पर शनिदेव राहुदेव के नक्षत्र शतभिषा के चतुर्थ चरण में प्रवेश करेंगे और यहाँ 27 दिसंबर यानी साल के अंत तक यहीं रहेंगे। 15 नवंबर को शाम सात बजकर तिरपन मिनट पर कुंभ राशि में मार्गी होंगे। शनिदेव का मां वक्री होना अति उत्तम अवस्था, क्योंकि शनिदेव बहुत ही शुभ अवस्था में संचरण कर रहे हैं। तो ये जो सारे परिवर्तन है ना singh rashi वालों को कहां होंगे? तो सप्तम भाव में होंगे। और सारे योगायोग युति दृष्टि संबंध की मैं बात करूं तो शनिदेव वर्ष 2024 में singh rashi वालों के लिए, singh rashi वालों के लिए अद्भुत फल देंगे। राजयोग अद्भुत है, राजनीति की ऊंचाई को छूने का अवसर मिलेगा और बड़े कारोबारों के लिए सफलता के द्वार खुलेंगे। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय को लेकर हर व्यक्ति को शनिदेव कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं उत्तम फल, लाभ और सफलता देंगे। चाहे आप नौकरी कर रहे हो या छोटा मोटा कामकाज है, आप कुछ भी कर रहे हो, मेहनत, परिश्रम, संघर्ष का पूर्ण फल मिलेगा, क्योंकि भाग्य स्थान से तीसरा संबंध है। आप केमिकल प्रोडक्ट का काम करते हैं, आप पेट्रोल में काम करते हैं, डीजल में काम करते हैं, कोई कच्ची धातु, लोहा वगैरह, कंस्ट्रक्शन वगैरह, किसी भी क्षेत्र में काम करते हैं, शनिदेव की अहम भूमिका लाभ के लिए होगी। और ये योग बड़ा अहम होगा। प्रशासनिक अफसर, श्रम, प्रशासनिक अफसर, समाज कल्याण विभाग, प्रशासनिक अफसर को सफलता मिलेगी। समाज कल्याण विभाग में कार्यरत जातकों को अच्छी सफलता मिलेगी। वे लोग जो बीपीएल अवस्था है, जो बिलो पॉवर्टी के आसपास है, उन्हें रोजगार के अच्छे साधन मिलेंगे, नेम और फेम मिलेगा। शनिदेव की स्थिति बहुत शुभ है, आपको अनुकूल परिणामों को देने वाली। अपनी मूल त्रिकोण राशि में कोई भी ग्रह प्रतिकूल फल प्रदान नहीं करता साथी। हाँ, ये मैं मान सकता हूं कि शनिदेव बहुत धीमे चलते हैं, धीमी गति के देवता है, धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं, तो मिलेगा सब कुछ लेकिन धीरे धीरे। शनिदेव की तीसरी स्थिति भाग्य स्थान नवम भाव में मेष राशि में है और भाग्य, कर्म, धर्म, कंसल्टेंसी, उच्च शिक्षा का भाव भाग्य स्थान नवम भाव है। घर के वयोवृद्ध सदस्य, पिता का पक्ष मजबूत होगा, उनके सहयोग से जीवन में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। देश विदेश अच्छे कामकाज के अवसर मिलेंगे और देश विदेश से अच्छा लाभ भी मिलेगा। धन की प्राप्ति के उत्तम अवसर मिलेंगे। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययनरत विद्यार्थियों के लिए शनिदेव का सप्तम स्थान में संचरण लाभ, सफलता और खुशी का संकेत दे रहा है। शनिदेव की सप्तम दृष्टि लगन भाव पर है। लगन आप स्वयं है, आपका व्यक्तित्व, आपकी हेल्थ है, निर्णय क्षमता मजबूती, सोच सकारात्मक रहेगी, धैर्य और संयम का सहारा बढ़ेगा, स्वास्थ्य संबंधी अनावश्यक परेशान से मुक्ति मिलेगी, आपके कार्य में सफलता की ओर आप आगे बढ़ेंगे, लेकिन गति थोड़ी सी धीमी है, ध्यान रखें, घबराइएगा नहीं, धीरे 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 में ना धीरे सब कुछ हो, माली सींचे केवड़ा ऋतु आए फल, थोड़ा धीरे गति है लेकिन सफलता मिलेगी, धन मिलेगा, लाभ मिलेगा, आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। सिंह राशि वालों को छठे और सातवें दोनों भावों का प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। सप्तम भाव आपकी दैनिक आय है, दैनिक आय में वृद्धि होगी, डेली इनकम में बढ़ोतरी होगी और ये व्यापार व्यापार भावार्थ भवन से दसम से दसम सप्तम भाव व्यापार से संबंध रखता है, तो व्यापारियों के लिए शनिदेव अद्भुत सफलता देंगे सिंह राशि के। <coughs> शनिदेव की दसम दृष्टि चतुर्थ भाव पर रहेगी। चतुर्थ भाव आपका निजी सुख है, आपका अपना परिवार है, भूमि है, भवन है, वाहन है, आपका मेंटल पीस है। इन सभी क्षेत्रों में शनिदेव परिणाम अच्छे देखने को मिलेंगे, बहुत अच्छे फल देंगे आप। सूझबूझ, समझदारी, पारिवारिक समरसता बनी रहेगी। पारिवारिक मामले में समझौतावादी नीति अपनाना आपके लिए लाभकारी साबित होगा। प्रॉपर्टी में अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। पारिवारिक सदस्य के साथ चलने वाद विवाद से मुक्ति मिलेगी। भाई बहनों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। कठिन स्थिति में परिवार आपके साथ खड़ा नजर आएगा, परंतु स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही नहीं। अपने स्वास्थ्य के साथ माता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना होगा। ये संकेत था नक्षत्र गणनाओं के आधार पर 2024 में शनिदेव का। तो धन की कमी नहीं है, रिश्तों की कमी नहीं है, मान सम्मान की कमी नहीं है, नौकरी में कोई कमी नहीं है, तो फिर क्या चाहिए भाई? देखो एक बात ध्यान रखो, मान चाहिए तो मान तो देना पड़ेगा ना। तो सप्तम भाव सफलताओं से भरा हुआ नजर आ रहा है और शनिदेव सिंह राशि वालों को उत्तम फल प्रदान करेंगे, इसलिए सिंह राशि को कहीं भयभीत होने की जरूरत नहीं। हाँ, एक बात जरूरी है शुक्ला जी, क्योंकि सातवां स्थान जीवन साथी का है। जीवन साथी के साथ किसी तरह का धोखा आपको बर्बाद कर देगा।
गरीब का हक छीन लोगे या किसी गरीब का पैसा लेकर वापस नहीं लौटाओगे तो 2024 आपको नहीं लौटाया, उसे हजारों गुना ज्यादा आपको नुकसान दे देगा। किसी का लिया हो तो लौटा देना। व्यापार में दगा नहीं चलता। यदि आप किसी चीज के व्यापारी है तो मिलावट आपको मुश्किल दे डाल। आप यदि गद्दारी करेंगे व्यापार में तो आपको नुकसान आएगा। आप सरकार विरोधी कोई कार्य करेंगे तब भी आपको परेशानी आएगी। इस बात का ध्यान रखना, क्योंकि शनिदेव राष्ट्र के कारक भी है। तो धर्म कर्म गति भक्ति ध्यान साधना समाधि का सहारा लेते हुए क्लींजिंग your Karma और बिलीविंग your Karma में ध्यान रखते हुए शुक्ला जी यदि आप शनिदेव की आराधना करते हैं तो जीवन खुशियों से भरा रहेगा। और मैं पुनः याद दिलाना तो राष्ट्र से कि शनिदेव कुंभ कुंभ राशि में संचरण करें, singh rashi वालों के लिए 2024 उत्तम लाभ का संकेत दे रहा
Gurumantra With Daati Maharaj, जैसा पूज्य महाराज जी ने भी बताया, सब्सक्राइब भी करें और देखते भी रहें। इतनी समस्याओं का समाधान जो जीवन में आपके संघर्ष हैं उनकी समस्याओं का समाधान उसमें मिलेगा। और वहीं से जो प्रश्न होते हैं आपके, एक प्रश्न गुरुदेव असोला फतेहपुर बेरी शनि धाम में छायादान का बहुत बड़ा महत्व है कहते हैं, तो छायादान क्या है उस पर कुछ प्रकाश डालें।
है। शुक्ला जी, लोहे के पात्र में तेल भरकर एक विधि है, और मैंने 35 साल में मैंने आराध्य की साधना बहुत करी,
जी। जी। जी जी।
और छायादान एक अद्भुत विधि है। 8 पात्रों में प्रत्येक पात्र में 8-8 किलो तेल डाला जाता है।
घर में
नहीं, वो ये ये यहाँ का जो छायादान के, हाँ, एक पात्र में 8 किलो, ऐसे 8 पात्र 8-8 किलो तेल के होते हैं।
यहाँ यहाँ का जी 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 जी
और एक अद्भुत विधि है, शनिदेव की कृपा प्राप्ति, कारोबार में सफलता, नौकरी में सफलता, जीवन में आगे बढ़ना, ये अद्भुत है।
जी।
इस विधि का सहारा मैं कई बार भक्तों के लिए लेता हूँ और उसका लाभ उनके लिए मिलता है, लेकिन लाभ उन्हीं को मिलता है। अब तेल तो आपने चढ़ा दिया शुक्ला जी, और माँ बाप को रोटी के लिए नहीं पूछे, एक गिलास पानी नहीं पिलाया, तो ये 8 किलो नहीं, ये 800 किलो तेल भी होगा तो शनिदेव आपकी रक्षा नहीं करेंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। लेकिन ये छायादान की विधि बहुत अद्भुत। यदि आप धर्म की डगर पर चल रहे, माँ बाप की सेवा करें, आपका आचरण अच्छा है, मेरा वादा है कि आप ज्यादा नहीं, साल में 8 बार ये छायादान कर लीजिए, बेड़ा पार।
तो मैंने बहुत लोगों को देखा है कि छायादान जिन्होंने यहाँ किया उनको सुख समृद्धि प्राप्त हुई है। और singh rashi का क्या शनि का क्या संकेत है और singh rashi का क्या महत्व है, singh rashi किस प्रकार से समृद्धिवान बनेगी, इस पे तो आपने सुना, लेकिन अभी उपाय बाकी हैं, जाइए ना कहीं। उपाय महाराज जी इसके बता देते हैं।
शनिवार का व्रत singh rashi वालों के लिए उत्तम रहेगा।
जी।
व्रत क्या है? संकल्प लेना है।
जी।
कोई भी व्यक्ति यदि मंत्र जाप कर रहा है या कोई व्रत कर रहा है, कोई पूजा कर रहा है, पाठ कर रहा है, तो सबसे पहले नहा धो करने के अपने हाथ में थोड़ा सा जल ले, उसमें 7 दाने चावल के डाल, अपना नाम, अपने पिता का नाम, अपना गोत्र और कष्ट क्या है उस कष्ट के निवारण के लिए शनिदेव से प्रार्थना करते कि मैं आपके नाम का भजन करता हूं या ये मैं दान दे रहा हूं, ये संकल्प संकल्प करके वो जल को भूमि पे छोड़ दे और व्रत का संकल्प मैं आपका व्रत कर रहा हूं। भूमि शयन करना है, एक समय भोजन करना है, इस बात का ध्यान रखेगा। धर्म का पालन करिएगा। गरीब को भोजन कराने के बाद जब आप भोजन करें उससे पहले शनिदेव का तेलाभिषेक करिए। पूजन करने के बाद बैठकर एक दो माला ओम शाम शनिचराय की जाप करें। और ध्यान रखिएगा, भोजन से पहले गरीब को भोजन कराने के बाद आपको भोजन करना, और भोजन में क्या होगा, उड़द की खिचड़ी। इस बात का कोई भी आप भोजन करें में उड़द जरूर होना चाहिए। चालीस शनिवार करके देखिए बेड़ा पार हो जाएगा। और एक बात और कहना चाहता हूं, साढ़े तीन से साढ़े छह बजे के बीच में हर रोज अपने घर में सरसों का तेल तेल का दीपक जलाकर यदि आप सूर्य पुत्रो दृगदेही विशाल अक्षा सुप्रिया मंदाचार प्रश्नात्म पीड़ाहर्तम में शनि, इस मंत्र का जाप करते हो तो नौकरी में लाभ मिलेगा, धन का लाभ मिलेगा, कारोबार में सफलता मिलेगी। गंगा स्नान का अपना महीने में एक बार, छह महीने में एक बार गंगा स्नान जरूर करें। दूसरा, गौ माता की सेवा करने से शनिदेव बहुत प्रसन्न होते हैं, तो गाय को चारा देना चाहिए। शनिवार के दिन गोग्रास देना उत्तम माना गया है। अपने घर की पहली रोटी, ये तो नियम बना दीजिए कि हर रोज गाय को दे, लेकिन शनिवार दिन गाय को चारा डालना उत्तम उपाय रहेगा। एक बात और कहना, शनि मंदिर में जाकर शनिदेव का पूजन करना, उनके दर्शन करना, उन पर तेल चढ़ाना, ये 2024 में सिंह राशि वालों को रखते हैं क्योंकि शनिदेव बहुत अच्छे बने। एक अद्भुत उपाय और है, जब आप शनि शनि मंदिर जाएं, तेल चढ़ाने के बाद शनि पतिनाम स्तुति यदि आपको आ जाती है, ज्यादा नहीं 108 बार जाप कर ली। पतिनाम स्तुति में बता देता हूं। ओम शम शनिश्चराय नमः, ध्वजनी धामनी चैव कंकाली कलह प्रिया कंटकी कलही चात तुरंगी महिषी अजा, ओम शम शनिश्चराय नमः। इस मंत्र का जाप 2024 में जितना बने रोज करिए, धन आएगा, लक्ष्मी आएगी, सुख शांति रहेगी, परेशानी से मुक्ति मिलेगी और सफलता के दरवाजे खुलेंगे। सिंह राशि वालों का स्वामी सूर्य अग्नि तत्व है। यदि कोई स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी है तो शनिवार के दिन बहुत जरूरी है शनि मंदिर जाए और तेल चढ़ाए, दीपक जलाए और गरीब को गरम गरम श्रद्धानुसार भोजन जरूर कराना है। मतलब ऐसा नहीं बासी भोजन, ताजा भोजन गरीबों में बांटिए, आपका जीवन खुशियों से भरा रहेगा। मित्रों साथियों, शनिदेव का ये जो राशिफल था सिंह राशि वालों के लिए, ये आकलन नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा निजी था, मेरा कोई दबाव नहीं कि आप मेरी बात को माने, न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क, सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा, मानो न मानो आपकी मर्जी। हाँ, आकलन मेरा था, मेरे से भूल हो सकती, गलती हो सकती, अपनी भूल और गलती के लिए हाथ जोड़कर आपसे क्षमा मांगता हूं। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समर्थशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण।
स्वामी तुलसीदास जी ने पूरी रामचरितमानस लिखी और अंत में उन्होंने एक लाइन कही, कभी न होऊं नहीं चतुर कहाऊं, निज मति रूप राम गुण गाऊं।
Gurumantra With Daati Maharaj में जाइए ना, सब्सक्राइब कीजिए और उसको देखिए यूट्यूब चैनल को, आपको क्या क्या मिलेगा। लोग छोटे से ज्ञान को प्राप्त करके और अपने अहंकार का तमगा पहन लेते हैं, लेकिन आपने सुना Daati Maharaj, एक एक शब्द, एक एक चीज आपके जीवन को पुष्पित प्रकल, अ, अ, पुष्पित, अ, और प्रकाशित करने वाली है और आपको आनंद देने वाली है। जुड़े रहें हमारे साथ। Gurumantra With Daati Maharaj यूट्यूब चैनल को देखें। आज सूर्य राशि और कल कन्या राशि के विषय में आपको विशद रूप से बताएंगे। धन्यवाद, नमस्कार।
राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि Daati Maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहें, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है Daati Maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें Daati Maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में इक्कीस सौ रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उससे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि Daati Maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, तो नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।